हेलो दोस्तों, आज हम जो बात करने वाले हैं डोरेमोन कंपनी के बारे में बात करने वाले हैं। डोरेमोन कंपनी जो कंपनी है उस कंपनी को निष्क्रिय कंपनी भी कहा जाता है और inactive company भी कहा जाता है। ऐसी कंपनी जिसने लास्ट टू फाइनेंशियल ईयर से कोई भी अपना ऑडिटेड स्टेटमेंट रिपोर्ट ना किया हो, कोई भी फाइनेंशियल ट्रांजेक्शन ना किया हो, ऐसी कंपनी को इनएक्टिव या फिर निष्क्रिय कंपनी या dormant company कहा जाएगा। अगर ऐसी कंपनी आरओसी को अपने डोरमेंट होने का सबूत पेश करती है और खुद को डोरमेंट बताती है तो ऐसे कंपनी का जो डॉक्यूमेंटेशन होता है वो डॉक्यूमेंटेशन काफ़ी कम हो जाता है और उसके पीछे की जो झंझट होती है वो झंझट कम हो जाती है। तो बस यही है। Thank you.